नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का Yuvashakti GK Quiz में। तो दोस्तों आज जो है कि बिहार D.El.Ed entrance exam 2024 के लिए कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चन का एक वीडियो लेके आए हुए हैं, जिसमें कि कुछ हिंदी का क्वेश्चन हम सभी कवर करने वाले हैं। उसके बाद history, geography, polity, economy, physics, chemistry, bio का क्वेश्चन रहने वाला है। पूरा मिक्स क्वेश्चन है, इसे आपसे कंप्लीट जरूर कवर कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की सेशन को। फिर आज की सेशन को आपसे कंप्लीट जरूर कवर कर लीजिएगा। जो भी चैनल पर पहली बार आए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर घंटे को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी क्लास हो नोटिफिकेशन आप सभी को प्राप्त हो सके। देखिए सुबह डेली आठ बजे आप सभी को लाइव क्लासेस दिया जाता है, जो कि मैराथन सेशन चलता है। तो डेली आठ बजे मेरे साथ में जरूर जुड़ा कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं।
आइए फर्स्ट क्वेश्चन से करते हैं। पहला क्वेश्चन है हिंदी से, फुलेल में प्रत्यय है। तो आप सभी को बताए थे कि प्रत्यय का प्रयोग जो किया जाता है फ्रेंड, वो किसी भी शब्द के अंत में किया जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे एल का प्रयोग किया गया है फुलेल में। जैसे कि फूल लिखते हैं हम सभी, तो इसमें अगर एल जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, फुलेल हो जाएगा। तो ऑप्शन में सी इसका करेक्ट आंसर होंगे। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है, त्र वर्ण किन वर्णों के सहयोग से बना है? तो राइट आंसर ऑप्शन में भेजेंगे त धन आधा रा का प्रयोग किया गया है। रा में जो हलंत लगा हुआ है इसका मतलब क्या है, आधा रा का प्रयोग किया गया है। तो ऑप्शन में बी करेक्ट आंसर रहेंगे। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री के लिए आपसे राइट आंसर बताएंगे कि इनमें से कौन सा वर्तनी शुद्ध है फ्रेंड। देख लीजिए कुआं किस प्रकार से लिखा जाता है, तो सभी को पता होंगे, ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से आज्ञा वाचक वाक्य का चयन कीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर के लिए राइट आंसर क्या होगा, नीचे कमेंट करके आपसे बताएंगे। इनमें से आज्ञावाचक वाक्य कौन सा है? राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे सर्वप्रथम पूजा करके काम में जुट जाओ। ये क्या है, आज्ञावाचक है, यानी कि आज्ञा दिया जा रहा है कि तुम काम में जुट जाओ, सर्वप्रथम पूजा करके काम में जुट जाओ। तो ध्यान रखिएगा सी करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, शिरोमणि का विलोम है। पढ़िए इस कदर कि दोहरा के वीडियो आपको ना देखना पड़े। तो सी राइट आंसर रहेंगे चरण धूलि। ध्यान रखिएगा शिरोमणि का विलोम क्या होगा, चरण धूलि होगा। Option number C correct answer रहेंगे। क्लियर है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा समूहवाचक संज्ञा है? समूहवाचक संज्ञा, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे भीड़। भीड़ क्या है, समूहवाचक संज्ञा है, ध्यान रखिएगा, बी करेक्ट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, किस समास में में अथवा पर चिन्ह का लोप होता है? में अथवा पर चिन्ह का लोप होता है किस समास में?
तो अधिकरण तत्पुरुष में होता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। Option number A right answer हो जाएंगे, ध्यान रखिएगा ए करेक्ट आंसर रहेंगे फ्रेंड। अगला क्वेश्चन करते हैं क्वेश्चन नंबर एट, एक क्षण भी ना सोचो कि तुम हो नष्ट, तुम अनिश्वर हो, तुम्हारा भाग्य सुस्पष्ट, किस रस का उदाहरण है? ऑप्शन आपको नीचे देखने के लिए मिल जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर एट के लिए राइट आंसर करेंगे आप सभी। तो right answer option number B हो जाएंगे, वीर रस का उदाहरण है, ध्यान रखिएगा आप सभी। किस रस का है? वीर रस का। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, अक्षी का पर्यायवाची है। डी राइट आंसर है लोचन। अक्षी का पर्यायवाची क्या होता है फ्रेंड? लोचन होता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर दस, सो सियाने एक मत लोकोक्तियों का सही अर्थ है। डी राइट आंसर रहेंगे बुद्धिमानों के विचार एक से होते हैं, ध्यान रखिएगा आप सभी। सो सियाने एक मत लोकोक्तियों का क्या अर्थ है? बुद्धिमानों के विचार एक से होते हैं। क्लियर है? चलिए अब सामाजिक अध्ययन का क्वेश्चन हम सभी देख लेते हैं। क्वेश्चन है इक्कीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन देखिए नीचे दिया हुआ है। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 के लिए राइट आंसर बताएंगे, इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे, छोटा नागपुर क्षेत्र शिवकाशी से संबंधित है, ये गलत है। देखिए शिवकाशी जो है फ्रेंड ये आपका तमिलनाडु में है। कहाँ पे है? तमिलनाडु में। जबकि कोलकाता, हुगली क्षेत्र, टीटागढ़ ये सभी सही है। उसके बाद मुंबई, पुणे क्षेत्र, अंबरनाथ ये भी सही है। अहमदाबाद, बड़ोदरा क्षेत्र और भरूची ये भी सही है। तो सही नहीं है ऑप्शन नंबर बी कि शिवकाशी जो है फ्रेंड ये तमिलनाडु में, ना कि छोटा नागपुर का क्षेत्र है ये। अगला क्वेश्चन देखिए, कोल बांध परियोजना का निर्माण भारत में निम्नलिखित में से किस नदी पर हुआ है? तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे सतलुज नदी पर हुआ है, ध्यान रखिएगा आपसे। अगला क्वेश्चन है कि भारत की निम्न झीलों में से कौन सा आसाम में अवस्थित है? इनमें से कौन सा झील जो है फ्रेंड आसाम में अवस्थित है, यानी कहे तो असम में। तो डी राइट आंसर है चपनाल झील, ये कहाँ पे है? असम में स्थित है, ध्यान रखिएगा आप सभी। कोलेरू झील आंध्र प्रदेश में है, ध्यान रखिएगा ये कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में है, आंध्र प्रदेश में है। अगर हिमरसर झील की बात किया जाए तो ये जो है वो आपका कच्छ जिला गुजरात में है। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि ग्रह की कक्षा दीर्घवृत्त है तो वह बिंदु जिस पर सूर्य होता है क्या कहलाता है? तो इसे हम सभी फोकस कहते हैं, ध्यान रखिएगा आप सभी, क्या कहते हैं? फोकस कहते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कहाँ अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन का मुख्यालय स्थित है?
राइट आंसर ऑप्शन में ए हो जाएंगे, लंदन में स्थित है फ्रेंड, ध्यान रखिएगा आप सभी, कहाँ पे है? लंदन में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह व्यवस्था की गई है कि सभी अल्पसंख्यकों को अपनी रुचि की शिक्षण संस्थाओं की स्थापना एवं प्रशासन का अधिकार होगा? तो ये किस अनुच्छेद में कहा गया है? चलिए क्वेश्चन नंबर 26 के लिए आपसे राइट आंसर बताएंगे। तो ये कहा गया है अनुच्छेद 30 में, ध्यान रखिएगा किस अनुच्छेद में कहा गया है? अनुच्छेद 30 में कहा गया है फ्रेंड। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति की मृत्यु होने या इस्तीफा देने पर राष्ट्रपति कार्यकाल के कार्यभार का पालन उपराष्ट्रपति कब तक करेगा? तो ये अधिकतम छः माह तक करेगा, ध्यान रखिएगा छः माह की अवधि तक करेगा। तो option number C right answer रहेंगे। क्लियर है? अनुच्छेद पैंसठ कहता है, अनुच्छेद पैंसठ क्या कहता है कि अगर राष्ट्रपति की मृत्यु हो जाता है तो इसके स्थान पर उपराष्ट्रपति कार्य कर सकता है और छः माह के अंदर में चुनाव होना आवश्यक है, यानी कि जो छः माह के अंदर में राष्ट्रपति का पद जो खाली है उसको भरना आवश्यक है। यह अनुच्छेद बासठ में कहा गया है, ध्यान रखिएगा आप सभी दोनों अनुच्छेद को। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य के नीति निर्देशक तत्व का उद्देश्य नहीं है? ऑप्शन आपको नीचे देखने के लिए मिल जाएंगे। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर करेंगे आप सभी। देखिए आप सभी को बताए थे कि नीति निर्देशक तत्व जो है संविधान के भाग चार में है, ध्यान रखिएगा भाग चार अनुच्छेद की बात किया जाए तो अनुच्छेद 36 से लेके इक्यावन तक है। 36 से लेके इक्यावन तक नीति निर्देशक तत्व के बारे में चर्चा किया गया है। तो इसमें कौन सा उद्देश्य जो है कि फ्रेंड वो सही नहीं है, ध्यान रखिएगा आप सभी नीति निर्देशक तत्वों के बारे में। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएंगे, ध्यान रखिएगा एक धार्मिक राज्य की स्थापना करना ये बिल्कुल सही नहीं है, जबकि सही क्या है, एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना, सामाजिक आर्थिक कल्याण सुनिश्चित करना, उसके बाद जो है कि अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा की अभिवृद्धि करना, ये सभी जो है कि बिल्कुल सही है, सही नहीं है ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक नए राज्य के निर्माण के लिए संवैधानिक उपबंध नहीं है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में डी हो जाएगा, एक राज्य संघ राज्य क्षेत्र शामिल कर सकेंगे, ये बिल्कुल नहीं है नए राज्य के निर्माण के लिए संवैधानिक उपबंध। सही क्या है, किसी राज्य क्षेत्र बढ़ाकर, किसी राज्य क्षेत्र घटाकर कर सकते हैं, किसी राज्य का नाम परिवर्तन करके कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा आप सभी नए राज्यों का निर्माण। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस पूरा स्थल से पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए हैं फ्रेंड?
तो right answer option number B हो जाएंगे मेहरगढ़ से हुए, ध्यान रखिएगा। मेहरगढ़ कहाँ पे है? तो ये आपका बलूचिस्तान पाकिस्तान में है। कहाँ पे है? पाक में स्थित है, ध्यान रखिएगा, बलूचिस्तान पाक में स्थित है ये मेहरगढ़, जो कि ये पूरा पाषाण काल से संबंधित है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतीस। क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध की माँ किस वंश से संबंधित थी? तो right answer option number D हो जाएंगे, कोलिया वंश से संबंधित थी गौतम बुद्ध की माँ, ध्यान रखिएगा आप सभी, जिसका नाम क्या था? माया देवी। ध्यान रखिएगा क्या नाम था? माया देवी नाम था इसकी माँ का। अगर गौतम बुद्ध से संबंधित क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि इसका जन्म जो हुआ था वो कहाँ हुआ था, तो कपिल वस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पे हुआ था, जो नेपाल में पड़ता है। और इसका जन्म किस वर्ष हुआ था? तो पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था, यानी कहें तो बीसी में हुआ था। ज्ञान की प्राप्ति बौद्ध गया में, प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया हुआ था। मृत्यु कहाँ हुआ था? तो मृत्यु हुआ था कुशीनगर में। तो ये चार पांच फैक्ट को याद रखिएगा। अगला है, उस पाल शासक का नाम बताइए जिसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की। तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे धर्मपाल ने किया था विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना। विक्रमशिला विश्वविद्यालय कहाँ पे है? तो भागलपुर में है, ध्यान रखिएगा, भागलपुर जिले में स्थित है विक्रमशिला विश्वविद्यालय। और देखिए गोपाल ने पाल वंश की स्थापना की थी। तो अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि पाल वंश के संस्थापक कौन थे? गोपाल थे। अगला है, सारनाथ स्तंभ का निर्माण किया था। तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे अशोक के द्वारा सारनाथ स्तंभ का निर्माण किया गया था। देखिए अशोक जो है फ्रेंड ये मौर्य वंश से संबंधित हैं, मौर्य वंश से संबंधित अशोक जो कि बिंदुसार का पुत्र था। अगला है, योग दर्शन के प्रतिपादक हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर के लिए आपसे राइट आंसर बताएंगे। राइट आंसर ऑप्शन में ए हो जाएंगे पतंजलि थे। अगला देख लीजिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव कर लेते हैं। किस मध्यकालीन भारतीय शासक ने पट्टा एवं कबूलियत की व्यवस्था प्रारंभ की थी? तो राइट आंसर ऑप्शन में सी हो जाएंगे शेरशाह सूरी ने किया था। तो याद रखिएगा आप सभी, भारतीय शासक जो पट्टा एवं कबूलियत व्यवस्था प्रारंभ की थी शेरशाह सूरी ने। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि मुगलों एवं मेवाड़ के राणा के मध्य चित्तौड़ की संधि किस शासक के शासनकाल में हस्तांतरित हुई थी? तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे जहांगीर के शासनकाल में हुई थी फ्रेंड, ध्यान रखिएगा आप सभी, किसके शासनकाल में? जहांगीर के शासनकाल में। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं।
अगला क्वेश्चन है सैंतीस नंबर, निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा था गांधी मर सकते हैं परंतु गांधीवाद सदैव बना रहेगा? तो ये किस अधिवेशन में कहा गया था? तो राइट आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर डी, कराची अधिवेशन 1931 में कहा गया था कि गांधी मर सकते हैं पर गांधी वाद सदैव बना रहेगा। तो ये कराची अधिवेशन 1931 में कहा था। अगला क्वेश्चन है, कार्डमम पहाड़ियां जिनकी सीमाओं पर स्थित है वह है। तो right answer option number C हो जाएंगे, केरल और तमिलनाडु की सीमाओं पर स्थित है, ध्यान रखिएगा कार्डमम पहाड़ियां। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर उनचालीस, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा क्षेत्र मृदा अपरदन यानी कि इरोजन से अत्यधिक प्रभावित है? इसका ऑप्शन आपको नीचे भी देखने के लिए मिल जाएंगे। तो इसका ऑप्शन में डी राइट आंसर रहेंगे, चंबल घाटी से प्रभावित है, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो ऑप्शन में डी करेक्ट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी संस्थान स्थित है। तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे नागपुर में स्थित है। कहाँ पे है? नागपुर में। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत की काली मिट्टी उत्पादन के लिए बहुत उपयुक्त होती है। तो देखिए काली मिट्टी जो है कि सबसे अधिक जो विस्तार देखने के लिए मिलेगा आपको पश्चिमी क्षेत्र में, जैसे कि आपका गुजरात हो गए, महाराष्ट्र हो गए, मध्य प्रदेश हो गए, ये सभी में काली मिट्टी का विस्तार है, जिसे हम सभी रेंगूर मिट्टी भी कहते हैं और ये कपास की फसल के लिए सबसे उपयोगी मिट्टी है। तो ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला है, निम्न में से कौन सा स्थान सबसे कम वर्षा प्रदान करता है? तो right answer option number D हो जाएंगे ले। ले में सबसे कम वर्षा होता है फ्रेंड, ध्यान रखिएगा आप सभी, ले लद्दाख में। और सबसे अधिक वर्षा की बात किया जाए तो मानसीराम मेघालय में। अगला है, भारत में दो सर्वाधिक नगरीकृत राज्य हैं। तो right answer option number C हो जाएंगे गोवा और मिजोरम है, ये दोनों सबसे अधिक नगरीकृत राज्य हैं। ऑप्शन में सी करेक्ट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड कि वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसमें सर्वोच्च साक्षरता स्तर है? तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे मिजोरम में। ध्यान रखिएगा मिजोरम में सब सबसे अधिक साक्षरता स्तर है, तो ए राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है 45, सौर मंडल में क्षुद्र ग्रह यानी कि एस्टेरॉयड छोटे खगोलीय पिंड हैं जो निम्न ग्रहों के मध्य पाए जाते हैं। तो छोटा छोटा जो क्षुद्र ग्रह होता है जिसे एस्टेरॉयड कहते हैं, ये जो है कि किन ग्रहों के मध्य में है खगोलीय पिंड?
तो ये मंगल और बृहस्पति ग्रहों के बीच में देखने के लिए मिलता है। ध्यान रखिएगा आप सभी, option number B right answer हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? तो इसका right answer option number D हो जाएंगे, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। इसे हम सभी क्या कहते हैं? भारतीय संविधान की आत्मा कहते हैं। यानी कहे तो अनुच्छेद बत्तीस को, अनुच्छेद बत्तीस को भारतीय संविधान का आत्मा कहा गया है और ये किसके द्वारा कहा गया है? डॉक्टर बी आर अंबेडकर के द्वारा। तो कई बार क्वेश्चन भी पूछा गया फ्रेंड, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत का सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है, इसका आशय है कि, तो देखिए सैंतालीस का option number C right answer रहेंगे। ध्यान रखिएगा आप सभी, ऑप्शन में सी करेक्ट आंसर हो जाएंगे कि इसे अपनी अवमानना करने वालों को दंडित करने की शक्ति है। ध्यान रखिएगा, सी करेक्ट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन क्या था फिर से एक बार देख लीजिए कि भारत का सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है, इसका आशय है कि इसे अपनी अवमानना करने वाले को दंडित करने की शक्ति है। तो ऑप्शन में सी करेक्ट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं कि हम न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था रखते हैं, तो ये व्यवस्था किस में रखते हैं? तो ध्यान रखिएगा भारत और यूएसए दोनों में रखते हैं। तो option number D right answer रहेंगे। क्लियर है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह किसी बिल पर अपनी अनुमति रोक ले? तो ये किस अनुच्छेद के तहत कर सकता है राष्ट्रपति? आप सभी को पता होंगे कि भारत में सबसे सर्वोच्च पद जो है वो राष्ट्रपति का ही होता है। डी राइट आंसर हो जाएंगे अनुच्छेद 111 के तहत जो कि फ्रेंड राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह किसी बिल पर अपनी अनुमति रोक सकता है। तो ये अनुच्छेद 111 के तहत। अगला क्वेश्चन है, एक चुअरीज शब्द संबंधित है। बी राइट आंसर है बीमा से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए, पूंजी बाजार से आशय है। चलिए क्वेश्चन में इक्यावन के लिए राइट आंसर बताएंगे, पूंजी बाजार से आशय है। राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे शेयर बाजार से। ध्यान रखिएगा एक करेक्ट आंसर रहेंगे फ्रेंड। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन में इक्यावन, हरित क्रांति से भारत के कौन से राज्य सर्वाधिक लाभान्वित हुए हैं? राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे पंजाब, हरियाणा और पश्चिम उत्तर प्रदेश। ध्यान रखिएगा यह हरित क्रांति से सबसे अधिक लाभान्वित राज्य है। देखिए हरित क्रांति का सबसे अधिक प्रभाव जो पड़ा था वह खाद्यान्न पे पड़ा था, जैसे कि फसल, गेहूं में सबसे अधिक प्रभाव पड़ा था इसका, और गेहूं के उत्पादन में वृद्धि हुआ था। अगला है, रिजर्व बैंक के उस गवर्नर का नाम बताइए जो वित्त मंत्री भी हुए हैं।
बी राइट आंसर है सी डी देशमुख। ये वित्त मंत्री भी रह चुके हैं जो कि गवर्नर के पद पे थे। ये याद रखिएगा आप सभी, ऑप्शन में बी राइट आंसर हो जाएंगे। कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि उस प्रधानमंत्री का नाम बताइए जो भारत के यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर भी रह चुके हैं, तो ध्यान रखिएगा डॉक्टर मनमोहन सिंह, वो प्रधानमंत्री के पहले जो है कि भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर भी थे। अगला क्वेश्चन है, द हिमालयन माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट निम्न स्थानों में से कहाँ स्थित है? वो है, तो सी राइट आंसर है दार्जिलिंग में स्थित है। ध्यान रखिएगा दार्जिलिंग कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल में। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है कि भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य का समुद्र तट सबसे लंबा है? तो देखिए समुद्र तट सबसे लंबा है गुजरात राज्य का, उसके बाद आंध्र प्रदेश का है। अगला क्वेश्चन देखिए, हिमालय के हिम नदों के पिघलने की गति है। तो right answer option number B हो जाएंगे, सबसे अधिक है, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो हिमालय के हिमनदों की पिघलने की गति सबसे अधिक है। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड, इब्न बतूता भारत में किसके शासनकाल में आया था? तो आप सभी को पता होना चाहिए फ्रेंड, इब्न बतूता ये मोरक्को की यात्री था जो कि लमसम 1333 ईस्वी में ये मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था। तो ध्यान रखिएगा आप सभी, option number D right answer हो जाएंगे। और इब्न बतूता के द्वारा ही एक पुस्तक लिखा गया था, रेहेला नामक पुस्तक, तो इसे भी ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है, बैंक दर से अभिप्राय उस ब्याज दर से है जो, ऑप्शन आपको नीचे देखने के लिए मिल जाएंगे। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताएंगे आप सभी। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में भी हो जाएंगे, बैंकों द्वारा ऋण लेने वालों से ली जाती है। तो बैंक दर से अभिप्राय है उस ब्याज दर से है जो बैंकों द्वारा ऋण लेने वालों से ली जाती है। तो बी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय अर्थव्यवस्था वर्णित की जा सकती है। तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे, एक विकासशील अर्थव्यवस्था के रूप में वर्णित की जा सकती है भारतीय अर्थव्यवस्था को। अगला है, हाल ही में प्रकाशित एक शोध पत्र में हिंद महासागर के समीप रहने वाले किस जीव के पृथ्वी पर पुनः लौटने की संभावना व्यक्त की गई है? ऑप्शन देखिए नीचे भी दिया हुआ है। तो right answer option number B हो जाएंगे, सफेद गले वाली रेल, इस जीव की लौटने की संभावना व्यक्त की गई है। तो ऑप्शन में बी राइट आंसर रहेंगे। अब चलिए समान विज्ञान के क्वेश्चन को हम सभी कवर कर लेते हैं। क्वेश्चन है, गैस फ्लेम जिसे ज्वाला कहते हैं कि सबसे गर्म भाग को क्या कहते हैं? गैस फ्लेम जो जलता है उसके सबसे गर्म भाग को हम सभी क्या कहते हैं? तो राइट आंसर ऑप्शन में भेजेंगे नॉन ल्यूमिनस जोन कहते हैं इसे।
अगला क्वेश्चन देख लीजिए, प्रकाश वोल्टी सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उत्पादन होता है? तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे विद्युत ऊर्जा का उत्पादन होता है। ध्यान रखिएगा, प्रकाश वोल्टी सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उत्पादन होता है? तो विद्युत ऊर्जा का होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रिज्म से गुजरने पर प्रकाश का कौन सा रंग सबसे अधिक विचलन दर्शाता है? राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे बैगनी दर्शाता है। ध्यान रखिएगा आप सभी, तो कौन सा रंग दर्शाता है? बैगनी। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी पदार्थ का फोटोग्राफ लेने की अपेक्षा उद्भासन काल किस पर निर्भर करता है? तो ये निर्भर करता है पदार्थ की चमक पर। ध्यान रखिएगा, ए राइट आंसर रहेंगे। अगला है, विद्युत चुंबकीय तरंग है। तो राइट आंसर ऑप्शन में डी हो जाएंगे, अनुप्रस्थ तरंग है विद्युत चुंबकीय तरंग। ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला है, विद्युत चुंबकीय विकिरण जिसका उपयोग एक प्रभावशाली निर्जामक के रूप में होता है वह है। तो right answer option number B हो जाएंगे पराबैंगनिक है। ध्यान रखिएगा आप सभी। तो विद्युत चुंबकीय विकिरण जिसका उपयोग एक प्रभावशाली निर्जामक के रूप में होता है वह है पराबैंगनिक। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है? तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे ध्वनि तरंगे। देखिए ध्वनि तरंगे जो है फ्रेंड ये विद्युत चुंबकीय तरंगे नहीं है, ध्यान रखिएगा। जबकि रेडियो तरंगे, अवरक्त तरंगे, पराबैंगनिक तरंगे ये सभी क्या है? विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं। अगला क्वेश्चन है, किसी विद्यालय के पास स्वचालित यातायात सिग्नल को लगाया जाना है, यह सिग्नल किस सिद्धांत पर आधारित है फ्रेंड? तो राइट आंसर ऑप्शन में दीजिएंगे प्रकाश विद्युत प्रभाव पर आधारित है। ध्यान रखिएगा ये किस सिद्धांत पर आधारित है? प्रकाश विद्युत प्रभाव पर आधारित है। अगला क्वेश्चन देखिए, तांबा किसके द्वारा शुद्ध होता है? तो राइट आंसर ऑप्शन में चलेंगे विद्युत अपघटन से शुद्ध होता है तांबा। ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है, तरल अवस्था में पाई जाने वाली अधातु है। तो ए राइट आंसर है ब्रोमीन। ध्यान रखिएगा ब्रोमीन जो है फ्रेंड ये तरल अवस्था में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, धातुओं की पृष्ठ पर एक उपयुक्त तरंग दैर्घ्य का प्रकाश पड़ने पर इलेक्ट्रॉन के उत्प्रेक्षण की परिघटना को क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर इकहत्तर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा आप सभी, इसे प्रकाश वैद्युत प्रभाव कहते हैं। ऑप्शन में सी करेक्ट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से किस धातु का गलनांक सबसे कम है? तो पारा का गलनांक जो है फ्रेंड ये सबसे कम होता है। अगला है, बेयर का अभिकर्मक क्या होता है?
तो बेयर का अभिकर्मक जो होता है क्षारीय पोटासियम परमैंगनेट होता है, ध्यान रखिएगा बेयर का अभिकर्मक। ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेंगे। अगला है रेडियो सक्रिय तत्व होते हैं, तो बी राइट आंसर आते स्थिर होते हैं, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला देख लीजिए, एक नाभिकीय क्रिया के दौरान मुक्त ऊर्जा होती है, तो बी राइट आंसर रहेंगे नाभिकीय ऊर्जा होती है। एक नाभिकीय क्रिया के दौरान मुक्त ऊर्जा होती है नाभिकीय ऊर्जा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, औषधियों और उनके कार्यों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो औषधियों और उनके कार्यों के अध्ययन को हम सभी क्या कहते हैं? औषधि प्रभा यानी कि औषधि विज्ञान कहते हैं। तो ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है कि तंबाकू में निम्नलिखित में से क्या होता है? तो देखिए तंबाकू में फ्रेंड निकोटिन पाया जाता है, तो याद रखिएगा कई बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। अगला है लोह की कमी से कौन सा रोग होता है? तो लोह की कमी से पोलियो रोग होता है, ध्यान रखिएगा कौन सा रोग होता है? पोलियो। अगला है वह धातु कौन सी है जो विटामिन बी बारह की एक घटक है, यानी कि विटामिन बी बारह में पाया जाता है तो वो कोबाल्ट पाया जाता है विटामिन बी बारह में। अगला है मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करने वाला विटामिन है, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे विटामिन ए। ध्यान रखिएगा ये मानव शरीर में संक्रमण को रोकता है। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है फ्रेंड? रेटिनॉल है, ध्यान रखिएगा रेटिनॉल विटामिन ए का रासायनिक नाम है। विटामिन बी को हम सभी क्या कहते हैं? थायमीन कहते हैं। क्या कहते हैं? थायमीन कहते हैं, जिससे बेरी बेरी रोग होता है इसकी कमी से। विटामिन सी को स्कॉर्बिक एसिड कहते हैं, स्कॉर्बिक एसिड कहते हैं, जिससे स्कॉर्बी रोग होता है। विटामिन डी की कमी से जो कि फ्रेंड सूखा रोग होता है, और इसका सबसे प्रचुर मात्रा देखिएगा तो वो आपका मछली के यकृत तेल में सबसे अधिक होता है, और विटामिन डी का सबसे अच्छा स्रोत जो है वो आपका जो है कि सूर्य है। और विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? कैल्सीफेरॉल है, ध्यान रखिएगा। अगर यही पूछ लिया जाए कि विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है तो आंवला है। अगला है सीमेंट उद्योग में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग बड़ी मात्रा में किया जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन में भी हो जाएंगे चूना पत्थर का प्रयोग करते बड़ी मात्रा में। अगला है रेडियोधर्मी डेटिंग एक प्रक्रिया है जिससे मापा जा सकता है, तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे चट्टानों की उम्र को मापा जा सकता है रेडियोधर्मिक डेटिंग प्रक्रिया से। ए राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, मस्तिष्क तथा मेरुरज्जु पर चढ़ी झिल्ली में सूजन आ जाने से होने वाला रोग है, तो डी राइट आंसर है मेनिनजाइटिस रोग होता है फ्रेंड, ऑप्शन में डी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन है सही कथन का चयन कीजिए। मानव शरीर में उर्वरिका यानी कि फीमर सबसे लंबी अस्थि है। हैजा रोग जीवाणु के द्वारा होता है। एथलीट फुट रोग विषाणु के द्वारा होता है। ऑप्शन देखिए नीचे दिए हुए हैं, तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे एक और दो सही होगा। ध्यान रखिएगा आप सभी कि मानव शरीर में फीमर जो है कि सबसे लंबी अस्थि होता है, ध्यान रखिएगा, जो जांघ की हड्डी है। और हैजा रोग जो कि फ्रेंड विषाणु से होता है, ये बिल्कुल सही है। एथलीट फुट रोग जो है कि फ्रेंड ये वंश के कवकों के कारण होती है, ध्यान रखिएगा, ना कि विषाणु के कारण। अगला, हृदय का आराम होता है। तो हृदय का जो आराम होता है दो धड़कनों के बीच होता है, तो ऑप्शन में सी राइट आंसर है। अगला देख लीजिए क्वेश्चन में छियासी, निम्नलिखित में से कौन लोह का अच्छा स्रोत है? तो लोह का अच्छा स्रोत है पालक, ऑप्शन में डी राइट आंसर है। अगला देख लीजिए क्वेश्चन में सतासी, गाड़ियों को चलाने के लिए हाइड्रोजन गैस सुविधाजनक रूप से ईंधन के रूप में प्रयोग लाई जा सकती है यदि वह कम ताप पर किसी पदार्थ द्वारा शोषित हो ताकि वह निर्वातक द्वारा उत्पन्न तापमान पर मुक्त हो सके। वह कौन सा पदार्थ है जो भारत में पाया जाता है? ऑप्शन देख लीजिए नीचे दिया हुआ है। तो वह कौन सा पदार्थ है जो भारत में पाया जाता है? हाइड्राइट है, ध्यान रखिएगा, ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, क्वेश्चन को समझने का कोशिश कीजिएगा। क्वेश्चन है कि गाड़ियों को चलाने के लिए हाइड्रोजन गैस सुविधाजनक के रूप में ईंधन के रूप में प्रयोग में लाई जा सकती है यदि वह कम ताप पर किसी पदार्थ द्वारा शोषित हो ताकि वह निर्वातक द्वारा उत्पन्न तापमान पर मुक्त हो सके। वह कौन सा पदार्थ है जो भारत में पाया जाता है? तो इस पदार्थ का नाम है हाइड्राइट, ध्यान रखिएगा, सी ए राइट आंसर है। अगला है, रडार का प्रयोग मुख्य रूप से किया जाता है। तो देखिए रडार का जो प्रयोग किया जाता है ऑप्शन नीचे दिया हुआ है, तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की उपस्थिति और स्थिति ज्ञात करने के लिए रडार का प्रयोग करते हैं, तो ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व अस्त्र के प्रोग्राम ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट का संबंध है। ऑप्शन देखिए नीचे आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 89 के लिए राइट आंसर करेंगे आप सभी, तो इसका option number D right answer रहेगा, ध्यान रखिएगा, मानव जीनों और उनके अनुक्रमों की पहचान और मानचित्रण से, तो ध्यान रखिएगा आप सभी, ऑप्शन में डी करेक्ट आंसर रहेंगे। विश्व अस्त्र के प्रोग्राम ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट का संबंध किससे है? मानव जीनों और उनके अनुक्रमों की पहचान और मानचित्र से संबंधित है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा रक्त हीमोग्लोबिन के साथ अनुत्क्रमणीय संश्लिष्ट बनाता है?
तो ये बनाता है कार्बन मोनोऑक्साइड। ऑप्शन में सी राइट आंसर हो जाएंगे। तो ध्यान रखिएगा आप सभी। तो चलिए आज के इतना ही। आज की सेट में हम सभी हिंदी, हिंदी प्लस gk और जीएस का जो पोर्शन था उसे हम सभी कवर किए हैं। आज के ये सेट कैसा लगा आप सबको नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और आज के सेट में कुल कितने क्वेश्चन आप सभी एक्यूरेट सही किए हैं, अपना स्कोर भी नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता के जाइएगा। तो चलिए मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम। ध्यान रखिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा। फिर जाते जाते वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप सभी से रिक्वेस्ट है। जय हिंद, वंदे मातरम।